जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पढ़ जाएं तो आवाज बोल किलब आजाद हैं तेरे दियूस क्लिक पर मेरे साथ बोल किलब आजाद हैं तेरे और आज बोल में एक नहीं दो नहीं तीन विश है आपके सामने क्या भारती जहता पार्टी गोड से वादी है मुझे हैरत नहीं है बिलकुल प्रग्या ठाकुर ने संसद के अंदर किस तरह से गोड से कुदेश भक्त बताया है मगर आज हम आपके सामने एक बड़ा मुद्दा लाने वाले हैं मुद्दा नमबर दो पश्यम मंगाल की उपचुनावों में ममता बैनर जी की जीत और इसका राष्ट्वी राजनीती पर क्या असर पढ़ने वाला है मुद्दा नमबर तीन उद्दव ठाकरी की शपत गरेंट से ठीक पहले केंद्र सरकार का महराश्य सरकार को तोफ़ा और उतोफ़ा क्या है आदर्श घोटाले में अब अशोक चमान की जाच एंफोस्मेंट डिरेक्टरेट करेगी मैं आपको बताने वाला हूँ कि महराश्य सरकार उद्दव ठाकरे के नेत्रत में उन्हें क्या रिटर्न गिफ्ट दे सकती है मगर शुरुवात हम करना चाहेंगे प्रग्यठ हाकुर के साथ दोस्तो प्रग्यठ हाकुर ने जो संसद में बयान दिया ना किसी ने उनका इंटर्वियू नहीं किया किसी ने उनको उत्तेजित नहीं किया प्रवोक नहीं किया जब ए राजा अपनी बात कर रहे थे तो उस में बीच में कूद कर उन्होंने ये कहा कि देश भक्तों के बारे में आप इस तरह से बात ना करें मैं चाहता हूँ कि आप उस डेबेट का ये हिस्सा सुनें, फिर हम आगे बढ़ते हैं यानि कि प्रग्या ठाकूर के अंदर एक बहुत जबरदस जुआला मुखी है वो जुआला मुखी, वो जुआला जो की महात्मा गांधी के प्रती नफरत के तौर पर सामने उभर कर आती है सबसे हास्यस पाद बात या लगे रगी मुझे कि संसदिय कार्यमंत्री आपके स्क्रीन्स पर अपने इस बयान में ये कहते हैं कि साब माइक ओन नहीं था और दरसल प्रग्याठ हाकुर ने ये बयान उधम सिंग के बारे में कया उधहम सिंग के बारे में जबकि ए राजा का जो बयान था उसमें आप साफ सुन सकते हैं कि जहाँ पर हस्तक शेप करती है प्रग्याठ हाकुर वहाँ पर उधहम सिंग का जिक्र तक नहीं हुआ था मगर भारती जहता पार्टी को भी ये बात समझा गई कि प्रग्याठ हाकुर को वह डिफेंड नहीं कर सकते लिहाजा जैसे कि आप स्क्रीन्स पर देख सकते हैं कि जेपी नडड़ा ने ये एलान कर दिया है कि प्रग्याठ हाकुर को अब संसदी समती जो रक्षा मामलों की समती है उससे हटा दिया गया है साथ ही पार्टी की पारलिमेंटरी मीट में भी वो शामिल नहीं होंगे ये बहुत ही सतही कारवाई है दोस्तों क्योंकि मैं नहीं भूला हूँ कि प्रधान मंतری नरेंद्र मोदी ने इस इंटर्विउ में का कहा था और यहीं नहीं आमिट शाह ने भी कहा था कि इस मामले पर उन्हें कारण मताओ नोटिस जारी किया गया है मगर आज मेरा बड़ा सवाल है आपसे दोस्तों क्योंकि मैं नहीं भूला हूँ कि मध्यप्रदेश के पूर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान उनके इनी तरह के बयानों को लेकर अकसर उनसे कहते थे मगर देखें दोस्तों एक बात स्पष्ट है बात सिर्फ प्रग्याठ हाकुर तक सीमित नहीं है ये बात बहुत बड़ी है आपके स्क्रीन्स पर ये दो शब्द चतुर बनिया गांधी एक चतुर बनिया थे क्या आप जानते हैं बयान किस ने दिया था ये बयान दिया था मौझूदा ग्रे मंतरी और बीजेपी के अद्धिहक्ष आमिज शाह ने आप बताई ना देश के राश्ट पिता के बारे में कोई चतुर बनिया आखिर कैसे बोल सकता है ये चीज बताती है कि गांधीगीरी को लेकर या गांधीवादी सोच को लेकर भ आम जो नेता हैं इन्होंने कभी न कभी गांधी के बारे में अब शब्द या वाहियात बयान दिये हैं मगर अब मैं आपको इतिहास के पन्ने खंगालने के लिए काऊंगा आज से कुछ दुनों पहले मैंने न्यूस चक्र किया था और उसमें मैंने आपको बताया था कि RSS के अंदर गांधी के लिए सिर्फ अविश्वास नहीं है बलकि जबर्दस नफरत है और 1947 में यानि कि 30 जनवरी 1948 जब महात्मा गांधी की हत्या हुई थी उससे एक साल पहले दो साल पहले से ही लगातार RSS उनके खिलाफ गंदा और घटिया प्रोपेगंड़ा चला रहा था आप ये दो मिनिट की रिपोर्ट देखी और उस दो मिनिट की रिपोर्ट के बाद मैं आपको एक बहुत एहम बात बताने वाला हूँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि 24 अक्तूबर 1947 को दिल्ली पूलीस की फाइल नंबर 138 में इंस्पेक्टर भगवान दास जैन लिखते हैं According to the Sankh volunteers, the Muslim would quit India only when another movement for their total extermination similar to the one which was started in Delhi sometime back would take place They were waiting for the departure of Mahatma Gandhi from Delhi as they believed that so long as the Mahatma was in Delhi, they would not be able to precipitate their designs into action यानि की दिल्ली पूलीस की इस रिपोर्ट में साफ तोर पर लिखा गया है कि जब तक Mahatma Gandhi दिल्ली के अंदर है मुसल्मानों पर किसी तरह की कोई कारवाई ना की जाए और वो जैसे ही दिल्ली छोड़ेंगे उसके बाद अगर इस तरह की कोई घटनाएं होती है तो मुसल्मानों पर हमला किया जाएगा ये बात दिल्ली पुलीस की रिपोर्ट में है इस बीच साथ दिसंबर को RSS की राली होती है राम लीला मैदान में करीब एक लाक लोग वहां जुटते हैं उस पूरी राली पर CID की भी नजर थी इंस्पेक्टर करतार सिंग उस राली में मौझूद थे उस राली में RSS के बड़े चहरे अब तक के सबसे बड़े ब्रैंड MS गोलवालकर एक भाशन देते हैं करतार सिंग के मुताबिक MS गोलवालकर ने ये शब्द कहे थे दुनिया की कोई ताकत मुसल्मानों को भारत में नहीं रख सकती उन्हें देश छोड़ना होगा महात्मा गांधी उन्हें देश में रखना चाहते हैं ताकि कॉंग्रिस चुनामों के वक्त उनके वोट से फाइदा उठा सके मगर उस वक्त कोई मुसल्मान भारत में नहीं बचेगा गांधी देश के हिंदों को गुमराह नहीं कर सकते हमारी पास और भी तरीके हैं से हिंदों को शांत करने के मगर हमारी परमपरा है कि ऐसी कोई कारवाई ना की जाए जिससे हिंदों को नुकसान हो मगर जरूरत पड़ी तो हम ऐसा करने से पीछा नहीं हटेंगे तो देखा आपने, M.S. गोलवालकर उनके अंदर महात्मा गांधी को लेकर जबरदस्त नफरत थी अब गोर कीजिए इस किताब पर, इस किताब का नाम है जोति पुंच क्या आप जानते हैं कि ये जोति पुंच किताब किस ने लखी है? ये किताब किसी और ने नहीं, बलकि साल 2008 में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने लिकी जब वो गुजरात के चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे और क्या आप जानते हैं इस किताब में क्या है? इस किताब में जिक्र है उन 15 से 20 लोगों का जिनका प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की शक्सियत पर अच्छा प्रभाव हुआ था और क्या आप जानते हैं कि उन्होंने सबसे ज़्यादा वक्त किसे दिया? एमेस गोलवलकर को प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी द्वारा लिखी गई किताब में सबसे ज़्यादा वक्त दिया गया है एमेस गोलवलकर को ये क्या साबित करता है दोस्तों? वो शक्स जिसके जहन में गांधी के लिए जबरदस नफरत थी वो हमारे प्रधान मंतरी के लिए सबसे बड़े प्रेणा सुरोत है ऐसे में दुस्तों आप मुझे बताईए न आप कैसे कह सकते हैं कि प्रग्याठ हाकुर की गांधी को लेकर नफरत जो है वो सिर्फ प्रग्याठ हाकुर तक्सीमित है और मैं क्यों ना मानू कि ये भारती जाता पार्टी जो है वो गोड से वादी सोच रखती है प्रग्याठ हाकुर ने तो बहुत पहली ये बात कह दी थी यादे हैं आपको उनका वे बयान फिर से सुनिये नातुराम गोड से देश बक्त थे हैं और रहेंगे खेर इस बात को लेकर राजनीतिक भूचाल भी आ गया है राहूल गांधी में जो पिछले कुछ दिनों से अमूमन मुद्दों पर खामोश हैं उनसे भी पत्रकारों ने सवाल पूशा उन्होंने ट्वीट भी किया क्या कहा राहूल गांधी ने आप भी सुनिये तो जैसे मैंने आपको बताया ना चाहे आमिट शाह हो प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी हो या फिर इतिहास में भारती जाता पार्टी के सबसे बड़े ब्रांड MS गोलवालकर यानि कि उनकी सोच की निगाह से वो नफरत किया करते थे गांधी से लिहाज़ा मेरा ये मानना है कि भाजपा जो है वो गोडसेवादी है और उनकी सबसे बड़ी दिक्कत यह है दोस्तों कि वो जानते हैं कि दुनिया में भारत ने जो अपना सिक्का बनाया है ना शखसियतियों की निगाह से वो गांधी की वज़ा से बनाया है क्योंकि गांधी गांधी जो है भारत की तरफ से दुनिया को प्रस्तुत किये गए सबसे बड़े ब्रांड हैं इन चेहरों पर गौर कीजे नेलसन मंडेला माटल लूथर किंग दलाई लामा यहां तक की अमरीका के पूर वराश्बती बराक उबामा इन तमाम लोगों के आदर्श महात्मा गांधी थे ऐसे में भारती जनता पार्टी सच बताएं तो बुरी तरह से फस गई है एक तरफ तो गोडसे वादी सोच दूसरी तरफ वो जानते हैं कि अगर वो गोडसे की रहा पर चल पढ़ेंगे पूरी तरह से आपचारिक तोर पर मैं इस्तमाल कर रहा हूँ आपचारिक तोर पर क्योंकि आप जानते हैं अनापचारिक तोर पर तो चाहे भारती जनता पार्टी हो चाहे उनसे जुड़ी संस्थाएं हो चाहे मीडिया हो सब की गोडसे वादी सोच हो गई है तो मैं जो आपसे कह रहा था कि में हम बात करते हैं अपनी दूसरे वशय की आज का दूसरा मुद्दा है उद्दव ठाकरी की शपत ग्रेंट से ठीक पहले प्रवर्ता निदेशाले यानि कि इन्फोस्मेंट डिरेक्टरेट सक्री हो गया है और वो अब आदर्श घोटाले की जाच करेंगे और यहीं नहीं अशोक शवान जो हैं उन पर शिकंजा कसे का अशोक शवान जो की कॉंग्रेस की नेता है दोस्तों वाकी हास्यास पद है अब तो मुझे लगता है कि भारती जाता पार्टी को या इस सरकार को अपनी स्क्रिप्ट बदलनी पड़ेगी जैसे ही कोई चुनाव आता है या फिर विपक्ष के हाथ कोई सफलता लगती है अचानक फिर आप इन्फोस्मेंट डिरेक्टरेट, इंकम टाक्स सीबियाई की तरफ रुख करते है मगर यहां एक बहुत बड़ी दिक्कत है दोस्तों अब मुंबई की सत्ता पर आसीन है शिव सेना, कॉंग्रिस और एन्सीपी, यह देश की आर्थिक नब्स है यहां पर कुछ ऐसे न्यूस चैनल्स का दफ्तर है उनका केंडर है जो की भारती जनता पार्टी के पिछलगू है यकीन मानिये आने वाले दिन बहुत दिल्चस्प होने वाले है क्या होने वाला है इस पर गौर कीजेगा हो सकता है जज लोया की रहस्माय मौत की फिर से जाच शुरू हो जाए अनिल अमबानी के जो बिजनस इंटरेस्स है उनकी फिर से जाच शुरू हो जाए एक नीउस चानल के संपादक है उनकी जाच शुरू हो जाए किस बाद को लेकर जाच क्योंकि एक व्यक्ती ने आत्म हत्या की थी और उसने अपनी सियूसाइड लिटर में एक न्यूस चैनल के संपादक का नाम लिया था देविंदर फड़नवी सरकार ने तो कुछ नहीं किया मगर यकीन मानिये श्वसेना सरकार या ये जो सरकार उद्धव ठाकरी के नेतरत में है वो खामोश नहीं रहने वाली है इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि जब आप इस तरह का बेमानी प्रतिशोद अपने राजनीतिक वेरोधियों पर शुरू करते हैं तो फिर आपको प्रतिक्रिया के लिए तैयार रहना चाहिए और यही वज़ा है कि मैं आपसे कह रहा हूँ कि आने वाले दिन बहुत ही दिल्चस्प होने वाले हैं सियासत की निगाह से क्योंकि भारती जनता पार्टी इस वक्त जबर्दस दबाव मैं है दोस्तों सी वोटर का एक सर्वे बताया है और उसमें बात सामने उभर कर आई है कि भारती जनता पार्टी बेशक सिंगल लाजस पार्टी बन कर आएगी मगर अपने दम पर बहुमत हासिल नहीं कर रही है अब जब सी वोटर इन्हें 30 सीटों के आसपास दे रहा है तो मान के चलिए कि आप इसे कम ही कर दीजे वो भी जबकि पहले चरण का मतदान नहीं हुआ है इसका अर्थ क्या हुआ कि भारती जनता पार्टी को बहुत कम सीटे मिलेंगे क्योंकि सी वोटर के सर्वे में 3-4 बाते कहे गए है पहली बात ये कि रगुवरदास सरकार से लोग खुश नहीं है 60% लोग उनसे खुश नहीं है दूसरी बात ये कि विपक्ष का ग्राफ लगातार बढ़ रहा है जी हाँ उनके जो ने चुनौती दे रहे हैं उनकी लोग प्रियता लगातार बढ़ रही है और इसी से जुड़ी है बोल के लब आजाद हैं तेरी में मेरी तीसरी पेशकष दोस्तों ममता बैनर जी को उप्चुनावों में जीत हासिल हुई है और आप जानते हैं इनमें से एक सीट वो है जहां पर पश्शिम मंगाल में बीजेपी अध्यक्षत दिलीब गोश का गढ़ माना जाता है कुछी दिनों पहले भारती जानता पार्टी को 18-19 लोकसभा सीटे मिल गए थी और इसके बाद अब जाकर अगर इन उप्चुनावों में ममता बैनर जी को जीत मिल रही है तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी टिपणी है ऐसा क्यों हुआ मैं आपको बता रहा हूँ आपने देखा होगा कि ममता बैनर जी लोकसभा चुनाव के बाद अचानक खामोश हो गए वो हर मुद्दे पर नहीं बोल रही है वो इस बात को समझ गई है कि वो जितना ज्यादा मोधी पर हमला करेंगी उतना ही उन्हें नुकसान होगा और क्यूं? क्योंकि जब-जब वो भारती जनता पार्टी को या प्रधान मंत्री दरेंद्र बोधी को आड़े हाथों लेती थी पूरा गोधी मीडिया उन पर चड़ जाता था पूरा प्रचारत अंतर उन पर चड़ जाता था उन्हें हिंदू विरोदी, मुस्लिम परस्त इन तमाम चीजों से नवाजने लगता था ममता बैनर जी ने कहीं न कहीं सबक लिया है किसी और से नहीं बलकि इस शक्त से जिनका नाम है अरविंद केजरिवाल, आपको याद है अरविंद केजरिवाल ने प्रधान मंतरी को साइकोपाथ तक बता दिया था कुछ दिनों से अरविंद केजरिवाल खामोश हैं, वो अपने काम पर जोर दे रहे हैं उसके बाद से आपने एक बात पर गौर किया होगा अचानक दिल्ली में उनको लेकर राय बदलती जा रही है अब इस तारह की सुब्गाहट है कि हो सकता है अगले साल जो दिल्ली के विदान सभा चुनाब होने हो उनमें अरविंद के जिवाल की पार्टी नंबर वान की पार्टी हो सकती है देखिए सियासत में कुछ भी हो सकता है हो सकता है कि भारती जानता पार्टी नंबर वन पार्टी हो तो जो मैं मुद्दाब से कर रहा था ना कहीं न कहीं ममताब आनर जी ने सबक लिया है किसी और से नहीं, बलकि अर्विंद के जिवाल से, और यही वज़ा है दोस्तों, ये तमाम मुद्दे, महराष्ट में, शिवसेना NCP कॉंग्रिस की सरकार, और अगर जहारखट में बीजेपी की हार हुई, और फिर पश्चिम मंगाल के उपचुनाव के नतीज़े, और फिर सादा लोगों तक पहुंचाएं, इसे लाइक करें, शेयर करें, सबस्क्राइब करें, अभिसार शर्मा को दीजे अजासत, नमस्कार